सी एली से साइटीज, केके, सिरीस स्कुल, चुकोडी नमस्ते बच्चों, कैसे हूँ आप सब? I hope के आप सब स्वस्त और ठीक होंगे, है ना बच्चों? तो आए, आज हम यहाँ पर दूसरी कक्षा की बच्चों के लिए क्या सीखने जा रहे हैं? तो आज हम यहां पर अम और आहा की मात्रा से या इन स्वरों से आने वाले शब्दों के बारे में हम सीखने जा रहे हैं तो आज के इस क्लास में हम और क्या करने जा रहे हैं बच्चों अम और आहा मात्रा या उन मात्राओं से आने वाले शिब्दों के बारे में यहां पर अभ्याज करने जा रहे हैं तो चलिए बच्चो सबसे पहले आपको क्या करना है यहां पर आपको अपनी किताब खोलनी है इस उसमें क्या करना है पेज नमबर 26 निकालना है तो आईए बच्चो देखें कि वहाँ पर क्या दिया गया है और हमें क्या सीखना है तो चलिए पेज नमबर 26 निकालने और देखें वहाँ पर क्या दिया गया है ओके तो देखें बच्चो तो देखे बच्चों वहाँ पर अम और अहा से जुड़े शिप्तों को दिये गए हैं तो अर्ड़ी हम यहाँ पर अम और अहा से जुड़े मात्रा अनुसर शिप्तों को सीख चुके हैं तो बताई बच्चों अम और अहा को क्या कहा जाता है बताईए बच्चो अम और आःको क्या कहा जाता है अप जानते हैं ना बच्चो हैं सभी वर्ण कहलाते हैं इस वर्ण माला के अंतरकत आने वाले अयोग व्यरा है इतने हैं दो अम और अहां अम को हम अनुस्वार कहते हैं इस अम को क्या कहा जाता है बच्चों अम को अनुस्वार कहा जाता है और आहा को विसर्ग कहा जाता है तो ध्यानतीजी बच्चों यहां पर अम को क्या कहते हैं अनुस्वार कहते हैं और आहा को विसर्ग कहा जाता है अम देखें वहाँ पर औ के उपर एक बिंदू लगा हुआ है इस तो उसी को हम क्या कहते हैं अम तो आभी उच्छारन कीजिए बचो अम इस मेरे साथ उच्छारन कीजिए अम और अहां अहां इने के औ के बाजू में इने के साइट पर दो बिंदू लगाए गए हैं जिसका अहां कंब शेहां अहां आभी उच्छारन कीजिए आप मेरे साथ कीजिए आहां इस अनुसार किसी कहा जाता है विसर्ग किसी कहा जाता है जा तो देखें बिच्चो आज हम यहांपर और अहां से जुड़े शड़े को सीखने जा रहे हैं तो आपको क्या करना है बच्चो इस वीडियो को ध्यान से देखना है और end तक देखना है तो देखना है यहाँ देखो और पढ़ो तो यहां पर शब्द दिये गए हैं जिसे आपको क्या करना है बच्छों देखना है और पढ़ना है see and right क्या है बच्छों see and Right ऐhoneच इस औसे अंक कु तो से अंक के कि बच्चों वहांपर अंग का शब्द है ना बच्चों ये एनिके अनुस्वार का कि इन्ड अवहें ओसे उंग। और कि रहा है बन दर तरमध्बन वाच्चोंすवार शब्द कहला अने वाला शब्द है लेकिन बंदर जो है अनुस्वारन से आने वाला शब्द है जैसे हम क्या करते हैं बच्चों बंदर इस एसी बहुत सहरी शर्द हम लास्किल सीख चुके नहिंगे दिया गया है उसके अलावा और क्या आता है बच्चों बताईए अंग इस उसके अलावा क्या आता है अंग एक क्या है अंकी मात्रा से आने वाला शिब्द है अंग नेक्ष अंग नेक्ष काता है बच्चों अंग इस अंग रंग इस रंग एक क्या है बच्चों अंकी मात्रा से आने वाले शब्द कहलाते हैं नेक्ष रंग के बाद क्या आता है बच्चों बताईए पंक यह क्या है यह क्या है बच्चों हमकी मात्रा से आने वाले शब्द है इस पंक हन्स इस क्या है हन्स यह क्या है बच्चों हमकी मात्रा से आने वाले शब्द शंक इस शंक नेक्स देखें बच्चो और भी बहुत सारे बहुत शापते हैं आपर जैसे के ठंडा इस ठंडा मंच इस मंच आगे और भी बहुत सारे शापते हैं जैसे के जंडा अम्बर इस अभी क्या कहलाते हैं बच्चों बताएए इस अभी अम की मात्रा से आने वाले شब्द कहलाते हैं अनुस्वार किसे कहते हैं विसर्ग किसे कहते हैं अम से आने वाले शर्द या अम की मात्रा से आने वाले शर्द ओके समझ में आ गए ना बच्चो तो नेक्ष देखिए यहां पर आहा नेक्ष क्या है बच्चो आहा तो आहा की मात्रा से या आहा से आने वाले शर्द कौन से हैं देखे बचो आहा की मात्रा से आने वाले शब्द यहां पर दिया गया है नमहा आहा नमहा इस सिर्फ एक नहीं आहा से भी बहुत सारे शब्द हमें यहां पर दिखाए पड़ते हैं जैसे के यहां पर देखिए अतहा इस क्या है बचो अतहा इस यह क्या है आहा की मात्रा से आ यहां कि किया है कि मात्रह से आने वाले श्बद फुनह आगे देखिए बच्चों कि श्वट हथर इस मत फिर शब्द पताई बच्चों जैसे के स हर स्प्राय अहसे इस अभी क्या कहलाते हैं बच्चों अहां की मात्रा से जुड़े शब्द कहलाते हैं या अहां की मात्रा वले शब्द कहलाते हैं अंत तह इस नेक्ष कौन सा आता है बच्चों अंत तह ओके और एक शब्द क्या है क्रमशह इस क्रमशह इस अभी किसके अंतर गताते हैं आहा की मात्रा से जुड़े शिब्द कहलाते हैं ओके फलतह इस फलतह इस यह क्या है बच्चो आहा की मात्रा से आने वाले शिब्द कहलाते हैं ओके तो समझ में आ गए ने बच्चो इसे भी क्या है आहा की मात्रा से आने वाले शिब्द हैं और अहा को क्या कहा जाता है विसर्ग कहा जाता है तो आपको ध्यान में रखना है कि अम और अहा अयोग वाह कहलाते हैं अहा को अनस्वार कहा जाता है अहा को विसर्ग कहा जाता है ओके तो नेक्स देखिए बच्चों यहाँ पर और यहाँ पर क्या दिया गए है यह क्या है एनिके चंद्र बिंदु वाले शर्ग्ड लाश्ग में हम यहाँ पर यहाँ पर यहाँ रधात रह से जुके हैं जिसे हम क्या करते हैं बक्चों चंद्र बिंदू कहते हैं यहां चंद्र बिंदू वाले शब्द यहां पर चंद्र बिंदू वाले शब्दों को उधारन उच्छारन करते समय मूह और नाथ दोनों से आवाज निकलती है यहां के मूह के साथ साथ क्या होता है बच्चों नाथ से भी आवाज निकलती है यहा जिसे कि यहां पर चंद्र बिंदों को सुरी चंद्र बिंदों का उच्छारण करते समय क्या होता है बच्छो मुह और मुह के साथ साथ नाख से भी आवाज निकलती है जिसके यहां पर उधारन में दिया गया है चांद यह क्या है बच्छो चांद यहने के चंद्र बिंदों जान एक अंड Feod AB क्या है चंद्रबिंदू वाला शब्द है and the last class में हम छीख हैं ने अंड वी यह भी क्या कर लाता है चंद्रबिंदू वाला शब्द कहलता है आंक पांट इस पांट एक चंदर बिंदु वाले शब्द है और चंदर बिंदु का जो यहाँ पर साइन होता है देखिए इसे आधा चंदर और उसके उपर एक बिंदु के आकार में लगाया जाता है इसे हम क्या करते हैं बच्चों चंदर बिंदु कहते हैं कि समझ के आगे लास क्लास में हम यहां पर चंद्रविंदु वाली शिब्दों को भी हम शीक चुके हैं किछ अशा करती हूं कि क्लास आपकी समझ में आज चुका होगा तो आपको क्या करना है बच्चों आज के इस क्लास पर आधरेत आपका ग्रहकारे क्या है अम और आहा की मात्रा से जुड़े शब्दों को लिखना है और यहां पर जो चंद्रबिंदु का चंद्रबिंदु वाले शब्दों को भी आपको क्या करना है बच्चों लिखन है और पढ़ना है ओके आज का यह क्लास आपकी समझ में आच चुका होगा तो चलिए बच्चों इस क्लास को यहीं पर साथ करते हैं नेक्स क्लास में हम फिर मिलेंगे ओके बाबाई टेक केर